हेलो मोटर हेड्स वेल्कम तो दे फ्रेश रेस्ट आफ कार सूतरा जो कि आ रही है मारूती सुजूकी की तरफ से और मारूती सुजूकी ने प्राइस हाइक अनाउंस किया है अपने सारे प्रेडक्ट्स पे ये प्राइस हाइक अप्टू 6100 रुपीज हो सकता है यानि की 6100 रुपे तक का प्राइस हाइक सारे मोटल्स पे आपको देखने को मिल सकता है हाला कि company ने ये नहीं बताया कि कौन सी car पे कितना price hike देखने को मिल सकता है लेकिन आप लोगों को ये 16 अगस 2018 से effective price hike दिखेगा अगली news भी आ रही है मारूती की तरफ से और अगली news है मारूती Suzuki CS Face Lift को लेके और मारूती Suzuki CS Face Lift में काफे interesting features हैं जो की standard सारे features आपको सभी variants में मिलेंगे जो पहला feature है वो है speed alert alarm system जो की आपकी गाड़ी 80 से उपर जाते ही 80 km प्रती आर के उपर जाते ही हर 60 seconds में दो beep की warning देगी और 120 km प्रती घंटे की रफ़तार के बाद आपको वो beep continuously सुनाई देगी तो जो लोग गाड़ी बहुत तेच चलाते हैं या फिर जादा highway run करते हैं उनको ये बहुत annoying लग सकता है लेकिन ये काफी अच्छा सेफटी फीचर है और अगला जो सेफटी फीचर है वो है seat belt alarm या seat belt reminder सिर्फ driver seat के लिए नहीं जबकि passenger seat के लिए भी आपको reminder देगी CS facelift अगली news आ रही है Honda Navi की तरफ से और Honda Navi ने अपनी sales का एक लाक मार्क को cross कर लिया है Honda Navi को धाई साल लगे एक लाक का मार्क सेल करने के लिए काफी अच्छा रख figure है एक लाक जो sales है उनकी धाई साल के अंदर काफी successful कह सकते हैं आप इसको बाकी Honda Navi अब export भी की जा रही है भारत से बहुत सी countries में जैसे Costa Rica और भी 11-12 countries में export की जा रही है अगली news आरी है Mercedes-Benz India को लेके और Mercedes-Benz इंडिया ने भी price hike announce कर दी है ये price hike 4% तक हो सकती है और ये revised price September 2018 से applicable हो जाएंगे तब से बड़ा reason इसका माना जा रहा है जो की रुपी में गिरावट आई है जो हमारा रुपी है वो US dollar के सामने बहुत जादा खबजोर हो गया है जिसकी वज़े से ये सारी car companies price hike promote कर रही है अगली न्यूज आरी है टाटा नेक्सोन की तरव से और टाटा नेक्सोन ने अपना पचास हजारवा piece rollout कर दिया है अपनी राजगाओं factory से अपनी राजगाओं facility से काफी अच्छा माक है 50,000 टाटा नेक्सोन का last six months में जो की rollout हो चुकी है अगली न्यूज आरी है Hyundai की तर क्या है इस कॉंटेस्ट में अगर आप Hyundai AS2 के लिए कोई नाम सजिस्ट करते हैं और वो नाम सेलेक्ट हो जाता है तो आपको मिल सकती है AH2 Hatchback आपको participate करने के लिए Hyundai की website पे जाना होगा आप WhatsApp और SMS के द्वारा भी इस competition में इस contest में भाग ले सकते हैं अगली न्यूज आरी है Apple Car की तरफ से और 2023 तक Apple हो सकता है market में Apple Car ले आए और काफी interesting profits कमाने की सोच रहा है Apple 2023 तक Apple Car से अगली न्यूज आरी है Hyundai की तरफ से और Hyundai Centro AH2 का first official design sketch release हो गया है आप देख पा रहे होंगे काफी stylish sketch आपको देखने को मिल रहा है काफी tall boy look इसमें आपको देखने को मिल रहा है Hyundai Centro का और Hyundai कहता है कि ये एक contemporary family car होगी जो की Hyundai Eon को currently replace कर रही है और ये Tata Tigor, Tata Renault Quid और Maruti Suzuki Alto K10 जैसी गाड़ियों के लिए rival हो सकती है अगली न्यूज आ रही है Tesla की तरफ से और Tesla ने announce किया है 2022 तक वो एक नया model अपनी EV का launch कर सकते है ये launch Volkswagen ID जो की 2020 में due है उसके competition में लाया जाएगा Elon Musk ने कहा है वो कहीं से कहीं तक भी electric car market का share नहीं खोना चाते आज के लिए बस इतना ही कल फिर मिलते हैं तब तक के लिए wear seat belts, wear helmets, drive safe and make it a great day